दोस्तों, आप सब लोगों की बड़ी डिमांड के कारण आज हम आपके लिए एक पुराने नोट और सिक्कों की असली दुकान की ऐसी जानकारी लेकर के आए हैं जहां पर आप अपना कोई भी नोट या फिर सिक्का जो कि भारतीय करेंसी का होना चाहिए, आप जाकर के हैंड टू हैंड बेच सकते हैं। दोस्तों, कौन कौन से नोट और सिक्के हैं वो भी हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे, तो पूरा वीडियो ध्यानपूर्वक देखना और पूरा वीडियो देखने के बाद ही आप कमेंट करके बताना कि इनमें से आपके पास में कौन कौन से नोट और सिक्के हैं। कोई एक भी नोट या फिर सिक्का आपके पास है तो आप उसके बदले में बड़े रकम प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन वीडियो पूरा देखने से पहले आप कमेंट करेंगे तो आपको कोई फायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि दोस्तों जो लोग वीडियो आधा अधूरा देख के काट सांट करके देखेंगे उनका कमेंट वीडियो के नीचे नहीं रहने वाला है, थोड़ी देर बाद में ऑटोमेटिक ही हाइड हो जाएगा। आप जितने भी लोगों के वीडियो देखते हैं यूट्यूब पर या फिर फेसबुक पर, हमेशा ध्यान रखें अगर आपके पास में 10-15 मिनट का समय है तो ही आप ऐसे किसी नोट या सिक्कों के वीडियो को देखें। आधा अधूरा देख करके आप सोच रहे हैं कि कभी ना कभी तो हमारे नोट और सिक्के बिकेंगे, तो बिल्कुल भी आप गलत सोच रहे हैं, कभी नहीं बिकने वाले हैं। और दोस्तों इसके अलावा जो बायर है जिनकी ये numismatic shop है, इनका पूरा आपको एड्रेस देंगे, कहां के रहने वाले हैं, इनके व्हाट्सएप नंबर, ईमेल एड्रेस और दुकान का भी एड्रेस देंगे। साथ ही साथ दोस्तों ये आपको क्या कीमत देने वाले हैं नोट और सिक्कों की, वो भी हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं अविनाश यादव, पुराने नोट और सिक्कों का असली बायर और न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया का एक रजिस्टर्ड मेंबर, स्वागत करता हूं आपका हमारे इस पुराने नोट और सिक्कों के असली YouTube channel real coin company पर। दोस्तों हमारा channel numismatic society of India का एक रजिस्टर्ड और ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। इस पर जितनी भी वीडियो आती है वो सारी की सारी न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया की ऑफिशियल नोटिफिकेशन हमें मिलती है, उसमें जितनी जानकारी दी गई होती है वही जानकारी हम हमारे वीडियो में दिखाते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो real coin company YouTube channel को आप सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दीजिएगा, जिससे कि हमारी आगे आने वाली सभी वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और साथ ही साथ आप जब कभी भी अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए हमारे वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे और उस कमेंट का कोई भी रियल बायर जवाब देगा तो उसका भी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। कई बार ऐसा होता है कि आप लोग अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए वीडियो भी पूरा देखते हैं और उसके बाद कमेंट करते हैं और कमेंट में पूरी जानकारी लिखते हैं कि आपके पास में कौन सा नोट है, कौन सा सिक्का है, वो किस सन में जारी किया गया है, मिंट मार्क कौन सा है, ये सभी जानकारी लिखते हैं। उसके बाद में असली बायर आपके कमेंट का जवाब भी देते हैं, लेकिन आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, इसलिए आप उसी समय उस बायर को रिप्लाई नहीं दे पाते, क्योंकि कई बार कुछ गलतियां हो जाती है कमेंट में। अगर आप अपनी करेंसी की डिटेल लिखते हैं तो खुद की जानकारी लिखना भूल जाते हैं। बायर आपका कमेंट पढ़ता है, पढ़ते ही उसे आपका कलेक्शन पसंद आ जाता है, वो उसे खरीदना चाहता है, लेकिन आपने ना तो अपने व्हाट्सएप नंबर दिए होते, ना ईमेल एड्रेस और ना ही आपने अपने फोन नंबर दिए, तो बायर आपसे कॉन्टैक्ट कैसे करे, इसलिए वो आपके कमेंट का जवाब देते हैं, लेकिन आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है और इस वजह से आप उस बायर को उसी समय जवाब नहीं दे पाते। जब आप कुछ दिनों बाद वो रिप्लाई देखते हैं और वापस आपको जवाब देते हैं उस बायर को, तब तक काफी देर हो चुकी होती है। क्योंकि दोस्तों ये जो रियल बायर होते हैं इंडिया में 656 ओरिजिनल रजिस्टर्ड बायर है, जो कि पुराने नोट और सिक्के खरीदने के बदले में किसी भी तरह का ना तो कोई शुल्क लेते हैं और ना ही किसी डॉक्यूमेंट की डिमांड करते हैं। तो ये बायर कई बार तो एग्जीबिशंस में बिजी रहते हैं, वहां से जब ये फ्री होते हैं तो ये अपनी खुद की numismatic shop पर बिजी रहते हैं। कई बार इन्हें फॉरेन के एग्जीबिशंस जो coin expo होता है वहां पर भी जाना पड़ता है अपना कलेक्शन लेकर के, तो इस वजह से इन्हें कभी कभार ज़्यादा से ज़्यादा 1 या 2 घंटे का समय मिलता है और वो भी हमारे जितने भी जो रियल बायर के यूट्यूब चैनल है उन पर ही आकर के ये वीडियोस देखते हैं और उनके नीचे जो लोगों ने कमेंट किए होते हैं उनको सेलेक्ट करके, तो ये 1 या 2 घंटे में आप भी जानते हैं ज़्यादा से ज़्यादा 15 या 20 लोगों से कांटेक्ट कर पाते होंगे, क्योंकि वहां पर भी काफी सारी प्रोसेस होती है। पहले वो उनको रिप्लाई देते हैं या फिर कॉन्टैक्ट की डिटेल दी हुई होती है तो उनसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करते हैं, फिर नोट और सिक्कों की फोटो मंगवाते हैं। फोटो देखने के बाद उन नोट और सिक्कों का वैल्यूएशन किया जाता है। वैल्यूएशन करने के बाद आपको बताया जाता है कि आपके नोट और सिक्कों के बदले में हम आपको इतनी कीमत दे सकते हैं। उसके बाद भी कई लोग उस कीमत पर बेचने को राजी हो जाते हैं, लेकिन कई लोगों को ऐसा लगता है कि हम यहाँ पर ना बेच के किसी और बायर को बेचेंगे या फिर किसी एग्जीबिशन में बेचेंगे, तो वो लोग नहीं बेचते हैं। इस वजह से ये जो सारी प्रोसेस होती है इसमें काफ़ी ज़्यादा समय लगता है और इसी वजह से वो बायर ज़्यादा लोगों से कांटेक्ट नहीं कर पाते हैं। एक बात दोस्तों आपको बता दूं कि पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए आप किसी को भी एक रुपया भी ना तो फीस के नाम पर देना है, ना रजिस्ट्रेशन शुल्क और ना ही कोई फाइल चार्ज या जीएसटी चार्ज या आरबीआई लेटर के नाम पर एक रुपया भी देना है और ना ही अपने डॉक्यूमेंट की फोटो किसी को देनी है। क्योंकि दोस्तों न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया यानी कि भारत सरकार की जो संस्था है पुराने नोट और सिक्कों को खरीदने और बेचने वाली, उसके द्वारा ऐसा कोई भी शुल्क लागू नहीं किया गया है पुराने नोट और सिक्कों के ऊपर। आपके पास सिर्फ और सिर्फ rare currency का कलेक्शन होना चाहिए और जब कभी भी आपको पता चले कि आपके आसपास के किसी शहर या राज्य में कोई exhibition लगा है, वहां पर आप वो नोट और सिक्के लेके जा सकते हैं। लेकिन मेरा तो आपसे यही कहना है कि आप जब भी किसी exhibition में जाएं तो उस exhibition से रिलेटेड आपको वीडियो सबसे पहले हमारे इस real coin company YouTube channel पर ही आती है। देश भर में कहीं पर भी कोई exhibition हो और उसके अलावा फॉरेन के जो पुराने नोट और सिक्कों के exhibition होते हैं जो कि जापान में, दुबई में, अरब देशों में काफी ज्यादा होते हैं, तो उन सबकी सबसे पहले जानकारी हमारे इस real coin company YouTube channel पर ही आती है। तो आप सब्सक्राइब करके रखिएगा, जब भी कोई ऐसा exhibition होगा तो उसकी आपको वीडियो मिलती रहेगी। तो उन एग्जीबिशंस में ये बायर जाते हैं और आपको इसलिए कहा कि कोई भी exhibition जो शुरू हुआ हो उसकी आप पहले वीडियो जरूर देख लेना, क्योंकि दोस्तों उस वीडियो में बताया जाता है कि कौन कौन से बायर शामिल हो रहे हैं, उन बायर से और जो उस exhibition के आयोजनकर्ता होते हैं उनके फोन नंबर और कॉन्टैक्ट की डिटेल भी हम देते हैं, जिससे कि आप हमारी वीडियो देखने के अलावा भी रिकन्फर्म कर सकते हैं उन आयोजनकर्ता से बात करके। और उसके अलावा दोस्तों हम वीडियो में यह भी दिखाते हैं कि कौन कौन से नोट और सिक्के इस exhibition में सबसे बड़ी कीमत पर बिकने वाले। कई बार exhibition में यह जरूरी होता है कि सिर्फ यही नोट और सिक्के हम खरीदेंगे, तो उस वक्त अगर आप कोई दूसरे नोट और सिक्के लेकर के चले जाते हैं जो कि रेयर तो है लेकिन उस exhibition में उसकी बिल्कुल भी डिमांड नहीं है, तो फिर आपको खाली हाथ ही वापस लौटना पड़ेगा। कई सारे लोगों ने हमारे वीडियो के नीचे कमेंट भी किया था कि हम अहमदाबाद के exhibition में गए थे। कल ही किसी ने हमारे वीडियो के नीचे कमेंट किया था कि मैं मुंबई के exhibition में गया था, मेरे पास में 5 रुपए का ट्रैक्टर वाला नोट था और वो मेरा नहीं बिका। तो दोस्तों आपने उसकी वीडियो तो देखी, exhibition का एड्रेस देखा, लेकिन पूरी जानकारी नहीं देखी कि कौन सा नोट और सिक्का वहां पर बिकने वाला है, उसके बदले में आपको क्या कीमत मिलने वाली है। दोस्तों आपको कमेंट कैसे करना है ये जानकारी आप समझ लेंगे तो मैं कहता हूं एक या दो वीडियो देखने के बाद ही आप अपने नोट और सिक्के गारंटी के साथ अपने घर बैठे बेच पाएंगे। लेकिन दोस्तों घर बैठे सिर्फ वही लोग अपने नोट और सिक्के बेचने की कोशिश करें जिनके पास कम से कम 15 या 20 पुराने नोट और सिक्कों का कलेक्शन होना चाहिए, क्योंकि कोई भी एक नोट या सिक्के के लिए कोई भी बायर आपके घर पर नहीं आएगा। तो इसलिए आप हमेशा ध्यान रखें कि वीडियो को पूरा देखें और देखने के बाद आपके पास जो भी नोट और सिक्के हैं उनकी पूरी डिटेल लिखें। डिटेल कैसे लिखनी है, नोट है तो उसके गवर्नर का नाम लिखना है, सीरियल नंबर लिखनी है और यह बताना है कि कौन सा नोट है। ट्रैक्टर वाला नोट है 5 रुपए का, 10 रुपए का जहाज वाला नोट है, 50 रुपए का संसद भवन वाला नोट है, 2 रुपए का सैटेलाइट वाला नोट है, जो भी हो वो आपको लिखना है और फिर गवर्नर का नाम और सीरियल नंबर लिख देनी है।
उसके अलावा दोस्तों अगर कॉइन है तो कॉइन की तीन सबसे महत्वपूर्ण चीजें होती है जो कि आपको कमेंट में लिखकर जरूर बतानी है। सबसे पहले तो कौन सा सिक्का है, 20 पैसे का कमल वाला सिक्का है, या फिर 5 रुपए का श्री माता वैष्णो देवी वाला सिक्का है, 2 रुपए का सिक्का है, 1 रुपए का सिक्का है, 50 पैसे का, 25 पैसे का गेंडे वाला सिक्का है, जो भी हो वो आपको लिखना है। उसके बाद में दोस्तों सिक्का किस सन में जारी किया गया है वो आपको लिखना है, और मिंट मार्क क्या है, उस सिक्के के ऊपर मिंट मार्क होता है वो आपको बताना है कि डायमंड का मिंट मार्क है, स्टार का मिंट मार्क है, या फिर उस सिक्के के ऊपर एच का मिंट मार्क है, बी का मिंट मार्क है, जो भी हो वो आपको लिख के जरूर बताना है। जब आप अपने नोट और सिक्कों की पूरी जानकारी लिख देते हैं फिर आप लिखिएगा अपनी खुद की कॉन्टैक्ट की डिटेल, जैसे कि सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना है, फिर अपना एड्रेस लिख देना है। एड्रेस लिखने के बाद दोस्तों आप कॉन्टैक्ट की कोई भी एक जानकारी जरूर लिख लें, जिसमें आप चाहें तो आप अपने फोन नंबर लिख सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर लिख सकते हैं, या फिर अपनी ईमेल आईडी भी आप लिख सकते हैं, क्योंकि ये जितने भी रियल बायर है ये ज्यादा से ज्यादा अपनी जो नोट और सिक्कों की डील होती है वो ईमेल के माध्यम से ही करते हैं। इसलिए जो लोग ईमेल एड्रेस देंगे उनसे ये बायर सबसे जल्दी कांटेक्ट करेंगे। लेकिन ये बात हमेशा ध्यान रखें कि नोट और सिक्कों की पूरी डिटेल लिखेंगे तो ही ईमेल लिखने का कोई फायदा है, नहीं तो आप लोग सीधा ईमेल लिख देंगे अपनी और सोचेंगे अब तो बायर कांटेक्ट कर लेगा, तो बिल्कुल भी कोई भी बायर कांटेक्ट नहीं करेगा। कई सारे लोगों के पास बहुत बड़ा कलेक्शन होता है पुराने नोट और सिक्कों का, यानी कि 100-150 पुराने नोट और सिक्के होते हैं। तो वो लोग सोच रहे हैं कि हम इन सब नोट और सिक्कों की डिटेल कब लिख पाएंगे। तो आपको बता दूं कि आप 10 से 15 नोट और सिक्कों की डिटेल लिख दीजिए जो आपको लगता है कि ये हकीकत में रेयर है और इनकी कीमत सबसे ज्यादा है, उन नोट और सिक्कों की आप कीमत लिख दीजिए। और उसके बाद आप उसी कमेंट में लिख दीजिए कि इसके अलावा भी मेरे पास में काफी मात्रा में और भी नोट और सिक्के, फिर आप अपनी डिटेल लिखिएगा, कॉन्टैक्ट की जानकारी लिखिएगा। और जो लोग बिल्कुल भी अपने नोट और सिक्कों के बारे में नहीं लिख सकते कमेंट में, यानी कि कम पढ़े लिखे हैं या फिर वो इंग्लिश नहीं जानते, हिंदी नहीं जानते, तो उनको बता दूं कि आप न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया के जो ऑफिशियल रियल फेसबुक पेज है currency buyers और real coin company, उस पर जाकर के अपने नोट और सिक्कों की फोटो या फिर वीडियो भेज सकते हैं। यानी कि आप एक ही वीडियो में अपने तमाम नोट और सिक्के दिखा दीजिए, लेकिन ध्यान रहे आप भले ही वीडियो भेज रहे हैं या फिर फोटो भेज रहे हैं, अपने नोट और सिक्कों की दोनों साइड आपको दिखानी है। क्योंकि दोस्तों जैसे ही आपके नोट और सिक्कों की फोटो या फिर वीडियो यहां पर रिसीव होगी currency buyers और real coin company page पर रिसीव होते ही ये बायर्स उनको चेक करेंगे, फोटोज को देखेंगे, वीडियोज को देखेंगे और ये वैल्यूएशन करेंगे कि कौन सा नोट या सिक्का किस कीमत पर बिकने वाला है, क्या कीमत चल रही है न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया में। उसके बाद सबका वैल्यूएशन करने के बाद ही आपको रिप्लाई मिलेगा, आपको बताया जाएगा कि आपके नोट और सिक्कों के बदले में हम आपको क्या कीमत दे सकते हैं। अगर आपके पास में कोई एक भी नोट या सिक्का है तो भी आप वहां पर फोटो या फिर वीडियो भेज सकते हैं। currency buyers और real coin company page है न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया के ऑफिशियल पेज। और दोस्तों आपको बता दूं कि इन सब के अलावा भी कई सारे ऐसे तरीके हैं पुराने नोट और सिक्कों को बेचने का, उनका भी हम आपको आगे पूरा तरीका बता देते हैं। जो तरीका आपको सही लगे अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए, उस तरीके के माध्यम से आप अपने नोट और सिक्के बेच सकते हैं। बस किसी को फीस नहीं देनी है। ये फ्रॉड लोगों के काम है, इसलिए फ्रॉड लोगों से हमेशा बच कर रहे हैं। और कौन कौन से नोट और सिक्के आज जो numismatic shop हम आपको दिखा रहे थे, इसकी कई सारी ब्रांचेज भी है। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ दिल्ली में ही है, एक शॉप इनकी दिल्ली में है, उसके अलावा इनकी लखनऊ में भी शॉप है, मुंबई में भी शॉप है, बेंगलुरु में भी शॉप है और हैदराबाद में भी इनकी शॉप है। एक शॉप कलकत्ता में भी है। तो आप किसी भी दुकान पर जाकर के नोट और सिक्के बेच सकते हैं, अपने सबसे बड़ी कीमत मिलेगी इस दुकान पर, क्योंकि दोस्तों ये सभी ब्रांचेज, सभी दुकानें अभी एक साथ ही शुरू की गई है और फिलहाल इन्हें बहुत बड़ी मात्रा में पुराने नोट और सिक्कों के कलेक्शन की आवश्यकता है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं नोट और सिक्के भी, जिनके बदले में ये सबसे बड़ी कीमत देने वाले हैं। साथ ही साथ इनका पूरा एड्रेस सभी दुकानों का और फोन नंबर भी आपको दे देते हैं। दोस्तों आज के कलेक्शन का, यानी कि जो नोट और सिक्कों की आवश्यकता है, उनमें जो सबसे पहला नोट है जिसकी हमें बहुत ही ज्यादा आवश्यकता है वो है पीकॉक वाला नोट। दोस्तों आपने कई सारे वीडियोज में देखा होगा कि मोर वाले 10 रुपए के नोट की काफी ज्यादा डिमांड होती है, लेकिन यह आपको ध्यान रखना है कि जिस नोट के ऊपर सिर्फ 2 मोर बने हुए हैं वही नोट रेयर माना जाता है और वही आप बेच सकते हैं। उसके ऊपर दोस्तों मल्होत्रा जी गवर्नर के सिग्नेचर होने चाहिए और उसके सीरियल नंबर नॉर्मल होंगे तो भी आप बेच सकते हैं। उसके अलावा 786 की सीरियल वाला शक्तिकांत दास के सिग्नेचर वाला यानी कि 786 वाला 500 का नए वाला नोट है तो उसे भी आप बेच सकते हैं। लेकिन यह ध्यान रखना है कि 786 भले स्टार्टिंग में हो या एंडिंग में या फिर बीच में कहीं पर भी हो सीरियल में, उसके बदले में आपको 50 से 60 हजार रुपए नॉर्मली मिल ही जाएंगे। ट्रैक्टर वाला नोट दोस्तों 5 रुपए का, अगर आपके पास में इस तरह का नोट पड़ा है और उसके ऊपर सी रंगराजन के सिग्नेचर है और यहाँ पर आप देखिए कई नोट के ऊपर गांधी जी की तस्वीर बनी होती है, ये वाला नोट है तो आप सिर्फ और सिर्फ विमल जालान के सिग्नेचर वाला ही बेच सकते हैं और 3 लाख रुपए प्राप्त कर सकते हैं। और अगर अशोक पिलर वाला नोट है तो सी रंगराजन के सिग्नेचर होने चाहिए, नॉर्मल सीरियल में होगा तब भी आपको 3 से 4 लाख रुपए तक मिल जाएंगे। अगर ये ट्रैक्टर वाला कोई सा भी नोट आपके पास में 786 या फिर सेमी फैंसी या सुपर फैंसी सीरियल में है तो भी आप उसे बेच सकते हैं। सी रंगराजन गवर्नर के सिग्नेचर वाला ही अगर आपके पास में 20 रुपए का नोट है, ये वाला नोट दोस्तों गौर से देखिएगा, इस नोट की काफी ज्यादा डिमांड रहती है, कोई भी मुद्रा प्रदर्शनी हो या फिर कहीं पर भी इस तरह के नोट और सिक्कों की दुकानों पर भी काफी ज्यादा डिमांड रहती है। दोस्तों 2 रुपए के काफी सारे नोट है जो कि आज आपको दिखाएंगे कि किस सीरियल का नोट होगा तो आपको उसके बदले में क्या कीमत मिलने वाली है। सबसे पहला जो नोट है वो है सेमी फैंसी सीरियल वाला। यहां पर आप देख सकते हैं सीरियल नंबर के स्टार्टिंग में 19 है, एंडिंग में भी 19 है। तो इस तरह की सीरियल हो, चाहे जरूरी नहीं है कि स्टार्टिंग में और एंडिंग में 19 ही हो। ये आप देख सकते हैं इस नोट में स्टार्टिंग में 52 है, एंडिंग में भी 52 है, यानी कि सेम डिजिट स्टार्टिंग और एंडिंग में होना चाहिए सीरियल के, तो उस नोट को आप बेच सकते हैं। उसके अलावा एक सीरीज वाइज सीरियल नंबर है, जैसे 18 19 है, इसी तरह से यहाँ 17 होता, 17 18 19 होते तो उस नोट के बदले में अच्छी खासी कीमत मिल सकती थी। ये नोट भी आप बेच सकते हैं। अगर किसी नोट के सीरियल में आपके ये यहाँ पर देख रहे हैं 3 बार 0 लिखा हुआ है, यही अगर बीच में कहीं होता तो इसके बदले में आपको कोई ज्यादा खास कीमत नहीं मिलती, लेकिन एंडिंग में या फिर स्टार्टिंग में ये 3 डिजिट सेम हो तो उस नोट को आप अच्छी खासी कीमत पर बेच सकते हैं। ऐसे ही कुछ 500 रुपए के और नोट है, आपको सीरियल नंबर के आधार पर दिखाते हैं, 500 और 501 इस तरह की सीरियल है तो उसे आप बेच सकते हैं और इसके बदले में 30 से 40 हजार रुपए आपको नॉर्मली मिल जाएंगे। ये वाला जो नोट है इसकी सीरियल के एंडिंग में आपको 786 दिखा होगा। उसके अलावा ये जो सीरियल है 500 और 502, तो इन सब नोटों के बदले में यानी कि नए वाले नोट है तो आपको कीमत थोड़ी बहुत कम मिलेगी और पुराने नोट है तो अच्छी खासी कीमत आप उसके बदले में प्राप्त कर सकते हैं, लाख से 2 लाख रुपए तक भी आपको मिल जाएंगे। दोस्तों अगर आपके पास में ये वाला कॉइन है, इंदिरा गांधी जी की पोर्ट्रेट बनी हुई है और ये 50 पैसे का कॉइन आप बेच करके इसके बदले में कम से कम 3 लाख रुपए आप प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार गेंडे वाले कॉइन के बारे में भी आपने काफी सारे वीडियोस देखे होंगे और अभी आप इस गेंडे वाले कॉइन को बेच सकते हैं, लेकिन शर्त बस इतनी है कि 1988 में जारी किया गया कॉइन होना चाहिए या फिर 1994 में जारी किया गया कॉइन होना चाहिए। डॉट का मिंट मार्क या फिर उसके ऊपर आप स्टार का मिंट मार्क भी देख सकते हैं। दोस्तों साथ ही साथ गांधी जी की पोर्ट्रेट वाला आपके पास में ये वाला कॉइन है तो इसे भी आप बेच सकते हैं, 20 पैसे का कॉइन है। और आपके पास में कमल वाला 20 पैसे का कॉइन है तो उसे भी बेच सकते हैं। दोस्तों कोई सा भी कोमेमोरेटिव कॉइन 5 रुपए का आपके पास में है तो भी आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। उसके अलावा हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे दिया गया है। वीडियो का डिस्क्रिप्शन ओपन कीजिए और वेबसाइट के लिंक पर क्लिक कीजिए। सबसे ऊपर जो दो ब्लू कलर में लिंक दिए हुए हैं उनमें से किसी एक पर क्लिक करना है। डायरेक्ट आप न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। वहां पर भारत सरकार का जो पुराने नोट और सिक्कों को खरीदने और बेचने वाला ऑफिशियल ऐप है, उस ऐप को डाउनलोड करने का आपको ऑप्शन दिख रहा होगा। सबसे पहले आप उस ऐप को अपने फोन में डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद आप इंस्टॉल कीजिए और अपने फोन नंबर डाल के आप उसमें लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के साथ ही दोस्तों आपको 250 रुपए मिलेंगे उसमें इनाम के तौर पर, जिन्हें आप हैंड टू हैंड अपने फोन पे, पेटीएम, गूगल पे या फिर बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। दोस्तों उसके बाद आप उस ऐप में अपने शहर का नाम लिखकर सर्च करेंगे तो आपके शहर में जो भी पुराने नोट और सिक्कों की दुकानें हैं उनका एड्रेस आपको मिल जाएगा, या फिर जो भी आने वाले दिनों में एग्जीबिशन लगने वाले हैं आपके शहर में उनकी भी पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। सबसे बड़ी खूबी इस ऐप की यही है कि इस पर आपको कोई भी फ्रॉड बायर नहीं मिलेगा। जितने भी बायर है वो 656 इंडिया के जो ओरिजिनल बायर है, जिनके पास नोट और सिक्कों का बिजनेस करने का लाइसेंस होता है, सिर्फ वही बायर आपको मिलेंगे और वो आपके नोट और सिक्के खरीदने के बदले में आपसे 1 रुपया भी रजिस्ट्रेशन शुल्क नहीं लेंगे। तो thank you, जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो।